हेलो मेरे पढ़ाई वाले मित्रों, आप सभी का स्वागत है मेरे learning platform visual art and G K tutorial पर। दोस्तों, आज हम पिछले वर्षों में जो मुगल कला के संबंधित कुछ प्रश्न उत्तर थे उनको देखेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और प्लीज़ लाइक करने में कंजूसी ना करें। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, आप उसको देख रहे हैं, तो वीडियो ख़त्म होने से पहले लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर दें। और हाँ, अपने स्टडी ग्रुप में और अपने फ्रेंड्स के साथ जिन्हें इसकी ज़रूरत है उनके साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं कि किस टॉपिक पर आप आगे वीडियो चाहते हैं। चलिए शुरू करते हैं मुगल कला के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर, जो कि आगामी परीक्षा के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये इसका भाग एक है। मित्रों, ये है पहला प्रश्न, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? A Ajmer, B Delhi, C Kolkata, D Lahore. तो मित्रों, इसका आंसर है ऑप्शन ए अजमेर। अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर में है और इसका निर्माण 1199 में कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। अगला प्रश्न है नंबर दो, बादशाही मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? Option A Shahjahan, option B Jahangir, option C Aurangzeb, option D Babur. तो मित्रों, इसका आंसर है ऑप्शन सी औरंगजेब। बादशाही मस्जिद का निर्माण लाहौर में करवाया गया था और ये करवाया था औरंगजेब ने 1673 में, 1673 में। अगला है नंबर तीन, फतेहपुर सीकरी में स्थित जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? याद रखिए, यहाँ फतेहपुर सीकरी वाली पूछी है क्योंकि जामा मस्जिद दिल्ली में भी है। ए अकबर ने, बी जहांगीर ने, सी शाहजहां ने, डी हुमायूं ने। तो मित्रों, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अकबर ने। इसका निर्माण अकबर ने करवाया था, जो फतेहपुर सीकरी में है जामा मस्जिद, और इसका निर्माण करवाया था 1529 में।
अगला प्रश्न है, कबीर और रैदास को किसने चित्रित किया था? A Ustad Fakir Ullah Khan, B Nihal Chandra, C Mansur, D Vichitra. तो कबीर और रैदास का चित्रण किया था ए फकीर उल्लाह खान ने। यह टेम्परा विधि में बना हुआ चित्र है। फकीर सॉरी उस्ताद फ़कीर उल्लाह खान का बनाया हुआ कबीर और रैदास का चित्र टेम्परा माध्यम में बना है। अगला प्रश्न है नंबर पाँच, कबीर और रैदास का चित्र कहाँ सुरक्षित है? इसी चित्र को पूछा गया है जो रैदास ने आ, कबीर और रैदास का चित्र जो बनाया था फ़कीर उल्लाह खान ने, ये कहाँ पर है? ए राष्ट्रीय संग्रहालय लाहौर, बी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, सी आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली, डी सालारगंज संग्रहालय हैदराबाद। दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली। ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। अगला प्रश्न है नंबर छः, दारा शिकोह की बारात का चित्रण किसने किया? यह चित्रकार कौन था? A Haji Madani, B Mansur, C Honhar, D Abdul Hasan. तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन ए हाजी मदनी। दारा शिकोह की बारात का चित्रण हाजी मदनी ने किया था 1640 से 1650 के मध्य, और ये समय था शाहजहां का। और जो ये चित्र जो है वह राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। याद रखिए, दारा शिकोह की बारात का चित्रण किया था हाजी मदनी ने 1640 से 50 के मध्य, और ये चित्र अब है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। अगला प्रश्न है नंबर सात, युवा शाहजहां का चित्रकार कौन था? Option A Vichitra, option B Honhar, option C Manohar, option D Abdul Hasan. तो मित्रों इसका आंसर है ऑप्शन डी अब्दुल हसन। और अब्दुल हसन को खुश होकर शाहजहां ने इसके लिए इनाम भी दिया था। युवा शाहजहां का चित्र बनाया था अब्दुल हसन ने। अगला प्रश्न है नंबर आठ, किस मुगल शहंशाह के समय में मुगल लघु चित्र शैली छिन्न भिन्न हो गई? A Mohammad Shah, B Aurangzeb, C Bahadur Shah Zafar, D Nawab Wazir Safdarjung. तो मित्रों इसका आंसर है औरंगजेब।
क्योंकि ये कला का कट्टर विरोधी था। इसके समय में कला जो थी वो नष्ट हो गई थी या छिन्न भिन्न हो गई थी, क्योंकि कहीं भी कला जो थी उसको ही पसंद नहीं करता था। इसके समय में सारे कलाकार अपना नगर छोड़कर दूसरी जगह पर चले गए और इसने बहुत सारे कलाकृतियों को नष्ट करवा दिया था। इसका आंसर है option B Aurangzeb. Ninth number का क्वेश्चन है, मुगल लघु चित्र शैली का उद्भव यानी कि जन्म या आरंभ किस काल या अवधि में हुआ? ए चौदहवीं, बी पंद्रहवीं, सी सोलहवीं, डी सत्रहवीं। तो मित्रों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी सोलहवीं। सोलहवीं शताब्दी मतलब कि पंद्रह सौ, पंद्रह सौ का समय जो कि था अकबर। इसी समय लघु चित्र शैली थी जो मुगल काल की, उसका उद्भव या जन्म हुआ था। उसे अगर पंद्रह सौ लिख कर आए आ, मतलब कि सन में तो पंद्रह सौ आएगा, लेकिन शताब्दी जहाँ पूछा जाए तो वहाँ ये सोलह सौ हो जाता है। अगला है नंबर दस, मुगल लघु चित्रकला के गठन यानी कि निर्माण और रचना में तकनीकी पर्यवेक्षक यानी कि निरीक्षक की भूमिका किसने निभाई? A Akbar, B Abul Hasan, C Aqa Riza, D Mir Sayyid Ali. तो मित्रों इसका आंसर है ऑप्शन सी अकारिजा। अकारिजा ये बहुत ही कुशल कलाकार था और इसने जो कि लघु चित्र शैली थी मुगल, उसका बहुत आगे काम किया, उसमें उसको बहुत पल्लवित किया और इसीलिए उनको तकनीकी पर्यवेक्षक या कि निरीक्षक नियुक्त किया गया था। और ये किया था अकबर ने। या पूछा जाए किसने, तो अकबर ने किया था, और किसको किया था, तो अकारिजा को किया था। अगला प्रश्न है ग्यारह, प्रसिद्ध चित्रित पुस्तक दास्तान अमीर हमजा यानी कि जिसे हमजा नामा कहा जाता है, उसके अधिकांश भाग को किस मुगल शासक के संरक्षण में चित्रित किया गया? ये पूछा गया है कि हमजा नामा के अधिकांश चित्र किसके शासन में बने थे? A Akbar, B Babur, C Shahjahan, D Jahangir. तो मित्रों इसका आंसर है ए अकबर।
याद रखिए आप कि जितने भी पुस्तक चित्रण हुए हैं, कहानियों पर चित्र बने हैं, वो अकबर के समय में बने हैं। अकबर इस तरह के पुत्र सॉरी अकबर इस समय जो शासन कर रहा था 1500 में, वो बहुत ही शौकीन था इस तरह के चित्र बनवाने में। उसने बहुत सारे चित्र बनवाए हैं, बहुत सारे ग्रंथों का फारसी अनुवाद करवाया था। तो इसलिए अकबर के समय को पोथी चित्रण के लिए या पुस्तक चित्रण के लिए भी जाना जाता है या ग्रंथ चित्रण कहा जाता है। अक्सर ही क्वेश्चन आता है ग्रंथ चित्रण किसके समय में हुआ, तो ये हुआ अकबर के समय में। अगला प्रश्न है नंबर बारह, किस मुगल शहंशाह ने पहली बार शाही चित्रशाला की स्थापना की? A Akbar, B Jahangir, C Babur, D Humayun. देखिए अगर इस क्वेश्चन में आप कंफ्यूज हुए तो आप सॉल्व करें तो इजी आपको तरीका बताती हूँ कि अभी देखिए कि कौन-कौन से इसमें नहीं हो सकते। देखिए बाबर के समय तो ऐसी कोई स्थापना हुई नहीं थी क्योंकि बाबर इतना कुछ कर नहीं पाया था देश में, तो ये तो आंसर वैसे ही गलत हो जाएगा। दूसरा हुमायूं, हुमायूं को इतना समय नहीं मिला क्योंकि वो उसको जब शासन मिला तब तक काफ़ी समय निकल गया था और थोड़े समय में उसकी मृत्यु हो गई थी। अब बच्ची अकबर और जहांगीर, तो यहाँ पर पूछा है पहली बार, तो पहली बार वो करेगा जिसने शासन अच्छे से किया, तो शासन अच्छे से किया था अकबर ने। जहांगीर का तो काल चित्रकला का स्वर्ण युग था, याद रखिए जहांगीर का काल था वो चित्रकला का स्वर्ण युग था, लेकिन यहाँ पूछा है पहली बार, पहली बार चित्रशाला की स्थापना करवाई थी अकबर ने। अगला प्रश्न है नंबर तेरह, उस्ताद डैश ने मुर्गी सॉरी तुर्की मुर्गा, या सब इसे आता है कई बार पूछ के टर्की कॉक, टर्की कॉक या तुर्की मुर्गा, ये किसने बनाया? A Mansur, B Hashim, C Rukunuddin, D Hasan Raza. तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन ए मंसूर। तुर्की मुर्गा का चित्रण करवाया था जहांगीर ने और किया था मंसूर ने। अगला प्रश्न है नंबर चौदह, मुगल लघु चित्र शैली का क्षेत्रीय रूप यानी कि प्रांतीय मुगल अवध वर्तमान के स्थान से संबंध रखता है। मतलब कि जो अवध प्रांतीय मुगल शैली थी उसका संबंध अब वर्तमान में कौन से स्थान से है? आप ऑप्शन देखते हैं, A Ayodhya, B Agra, C Delhi, D Lucknow. तो मित्रों इसका आंसर है डी लखनऊ। जो प्रांतीय मुगल अवध शैली थी उसका वर्तमान जो संबंध जो स्थान है वो अब लखनऊ है।
अगला प्रश्न है नंबर पंद्रह, मिस्किन किस मुगल शासक के समय चित्रकार था? यहाँ पूछा गया है मिस्किन जब चित्रकारी कर रहा था तो उस समय किसका शासन था? A Babur, B Humayun, C Akbar, D Jahangir. तो मित्रों इसका आंसर है option number C Akbar. Miskin Akbar के समय का एक कुशल चित्रकार था। अगला है नंबर सोलह, उस्ताद मंसूर किस मुगल बादशाह के शासनकाल से संबंध रखते थे? यहाँ उस्ताद मंसूर का पूछा है, वो किसके दरबारी चित्रकार थे? तो इसका आंसर देखते हैं, ऑप्शन देखें पहले। A Akbar, B Jahangir, C Babur, D Shahjahan. तो सोलह नंबर का आंसर हो गया option number B Jahangir. Jahangir के शासनकाल में उस्ताद मंसूर चित्रण करते थे। अगला है नंबर सत्रह, मुगलिया उस्ताद चित्रकार मीर सैयद अली, जिन्हें तबरेज़ भी कहा जाता था, उनके फारसी उस्ताद का नाम बताएं। ए ख्वाजा अब्दुल समद यानी सिराज कहते हैं वो, या फारूक बेग, या मोहम्मद हुसैन, या बेहजाद। तो मैं याद रखिए इसका आंसर है ऑप्शन डी बेहजाद। ये बेहजाद जो थे वो फारसी उस्ताद थे, फारसी चित्रकार थे और ये थे मीर सैयद अली के गुरु। अगला प्रश्न है नंबर अठारह, किस मुगल सम्राट ने भारतीय कहानियों पर चित्रण काम शुरू किया था? अगर आप मेरा वीडियो ध्यान से सुन रहे हैं बिना स्किप किए तो इसका आंसर आपको पता होगा, और अगर आपने ध्यान से नहीं सुना है तो ध्यान से सुने, क्योंकि कई बार होता है कि एक क्वेश्चन को जब हम एक्सप्लेन करते हैं तो उसमें दूसरे क्वेश्चन का आंसर छुपा हुआ होता है। Option A Akbar, B Babur, C Humayun, D Shahjahan. तो ये करवाया था अकबर ने। मैंने आपको बताया भी था, अकबर कहानियाँ और ग्रंथ चित्रण का बहुत शौकीन था। अगला है number nineteen, Krishna lifting Mount Govardhan किसके द्वारा चित्रित किया गया है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये देखा गया है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा है ये। Krishna lifting Mount Govardhan, A Mir Sayyid Ali, B Miskin, C Kamal, D Nasruddin. दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी मिस्किन।
मिस्किन ने कृष्ण लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन चित्रित किया था। अगला प्रश्न है नंबर बीस, मुगल स्कूल का फारसी चित्रकार कौन था? यहाँ पूछा गया है मुगल कला का फारसी चित्रकार। A Mir Sayyid Ali, B Miskin, C Nasiruddin, D Fazal. तो दोस्तों इसका आंसर है option number A Mir Sayyid Ali. ये मुगल स्कूल का फारसी चित्रकार था। और एक प्रश्न दोस्तों आपके लिए मैं आपसे पूछना चाहूँगी, आप कमेंट बॉक्स में प्लीज़ कमेंट करके बताएं, जिससे आपको वो क्वेश्चन अच्छे से याद रहेगा कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा मैंने आपको बताया था ये कहाँ पर है, लेकिन आपको बताना है इसका निर्माण कब हुआ। अढ़ाई दिन के झोपड़े का निर्माण कब हुआ, प्लीज़ आप इसे कमेंट में बताएं और अपनी पढ़ाई को अच्छे से करें और अपना ख्याल रखें। चलिए अगले भाग में मिलेंगे हम, भाग दो में, जिसमें हम मुगल कला के और महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को पढ़ेंगे, देखेंगे, समझेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए और अच्छे से पढ़ते रहिए। बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद।